मुख्य मंत्री हेमन सोरेन ने आज फिर अपने तेवर दिखाए उन्होंने एक बार फिर से केंद्र और भाजपा को निशाने पर लिया उन्होंने कहा कि वे गुरुजी के बेटे हैं उनके करनी और कतनी में कोई अंतर नहीं है मैं भले आज मुख्य मंत्री के रूप में हूँ पर मेरी पहचान आंदोलनकारी के बेटे के रूप में है ये पहचान मेरी सबसे बड़ी पहचान है पता नहीं मेरे प्रतिधवन्दियों को उनसे क्या परिशानी है जब चुनावी राजनिती में नहीं सके तो अब केंद्री ये जाज एजनसियों के माध्यम से उन्हें काम करने से रोका जा रहा है उन्होंने फिर केंद्र को निशाने पर लेते हुए कहा की आजादी से आज तक खनन के बकाई केंद्र के पास है एक लाग चत्रिस हजार करोड बकाया है अगर केंद्र एक बार इतनी राशी दे देगी तो वह सड़क पर आ जाएगी ये बाते आज सीम ने प्रोजेक्ट भवन में आयोजित जारखंड आंदोलन कारियों के चिन्हिती करन को लेकर आयोजित एक कारिक्रम के दौरान कही कारिक्रम में जामुमो प्रमुक्षीवू सोरिन, क्रिशी मंत्री बादल पत्र लेक, विधायक सुदिव्य कुमार सूनू सहित कई अफसर मौजूद थे कारिक्रम में जो आंदोलन कारियों को एक नए सीरे से सुची बद करने की एक सफल प्रयास के इस मुहिम में सामिल हुए आप पूरे राज से आये हुए आंदोलन से जुड़े हुए सभी आदन्य सम्मानित सदस्गर आप सब को मैं अपनी और से तहे दिल से आप लोगों का भार प्रिकट करते हुए जोहार करता हूँ कठिनाई भरी रास्ते से चल कर ये राज हमें मिला है ये आप पो हमें बतानी क्या वसकता नहीं और हमको लगता है कि आदन्य गुरुजी ने जब इस राज को अलग करनी की बात कही थी तो इस राज की लोग इनकी बातों को हसी में उडाते थे कि क्या यहां का आदिवासी यहां का मुलवासी राज ले पाएगा देश में कई राज बने कई राज अलग हुए लेकिन मैं समझता हूँ जिस तरीके से इस भारत देश की अजादी की कहानी है उससे कम इस राज की अजादी की कहानी नहीं है बतोर मुखमंत्री के रूप में मैं आपको संबोधित कर रहा हूँ यह मेरा स्वभागी की बात है लेकिन मेरी पहचान एक अहंदोलनकारी के सुपूत्र होने का है और इस से बड़ा पहचान और कोई नहीं है और आज आपके हक, हकुक की चीजें आप तक कैसे पहुँचे यह मैं लगातार इस विशे पर चिंतित रहा हूँ एक तो सरकार बनने के बाद कुरोना हमारे जोली में आया दो धाई साल तक यूहीं तड़पते रहे हम लोग और आज जैनी हमने अपनी रफ्तार विकास की तेज की तो आज एन केन परकारन कई सम्मेधानिक संस्थाएं हमारी गती को धिमा करने पे लगी है कोईला लोहा अब्रक अने को तरीके के खनी संपदा के बारे में हम लगबख सब को जानते हैं जहां खोदो वहीं खनी संपदा निकलता है कुछ न कुछ निकलता है को कोई लाज नहीं निकला तो लोहा निकल जाएगा, लोहा नहीं निकलता है तो तांबा निकल जाएगा, तांबा नहीं निकलता है तो सोना भी निकल जाता है कहीं कहीं. ये हालत है हमारे राज में लेकिन हमारे राज की लोग आज की दिन में भी इतनी बुरी स्थित्य की उसके अंदर जर तक जाके देखा हमने तो पता चलता है और देखने के बाद जो आकड़े उबर के आते हैं पहली बार सुनने के बाद तो दो मिनिट के लिए हमको भी अंधेरा चाग गया आजादी के बाद से लेके आज तक जब से खनन सक यहां पर खुदा ही होती है खनी संपदा की उस समय से लेके आज तक सरकार के कई भारत सरकार और एजेंसियों के कई बकाये बाकी हैं जो दूसे राजयों को तो मिलता है लेकिन चारखन परदेश को नहीं मिलता एक लाग छती सजार करोड रुपिया हमने ढूंड निकाला मुझे लगता है जब से इस राज में खनीज की खुदाई हो रही है उन खनीजों से जितना हमें लाब नहीं मिला उससे कहीं ज्यादा हमारा बकाया निकल रहा है हमने भारत सरकार को विश्य से अवगत कराया उस संदर में कुछ हजार बारा सो करोड रुपिया मिला भी है मैं तो कहता हूँ एक लाग तीस हजार करोड भारत सरकार को भी अगर वो एक बार में दे दे तो भारत सरकार सड़क पर भीग मांगते हुए नजर आएगी बतादत हम बोले एक लाग तीस है चाटिस हैरा करोड रुपिया मत दिजिए हमको उसका इंट्रेस्टे दे दिजिए उसी से हम राज सरकार को उस जगह पर पहुंचा देंगे जहां आज बैंगलोर और हैदराबाद है कोई नहीं रोक सकता था इस राज को आगे बढ़ने से लेकिन दुर्भाग है इस राज को चलाने वाले है इसे ऐसे लोग काभी जीए ना जीनको राज अलग करने से कोई ले ना देना रहा नाविस राज के आदिवासियों से ना मूल वासीों से ना धलित से ना पिछडों से कि नाल्म संक्यक से किसे से कोई लेना देना नहीं रहा है विशुद रूप से इस राज को लोगों ने एक कि लूट का अड़ा बनाया और आज आप देखते होंगे टीबी रेडियो अख़वारों में यहां लूट हो रहा है यहां खनन का खुदाई गलत तरीके से खनन हो रहा है कि सारे फाप इन लोगों ने अपने समय में किया और यह ठीकरा मड़ना चाहता है हमारे सर्प क्योंकि आज हम सत्ता में हैं एक-एक का जवाब देंगे हम पुरानी वेबस्था को भी ठीक करेंगे और उस वेबस्था को बेहतर और मजबूते के साथ भी आगे बढ़ाएंगे सत्ता परिवर्तन होता क्या है वही पुरानी विवस्ता हमें मिलती है वही पुरानी गाड़ी हमें मिलती है और उसी को आगे चलाना पड़ता है इससे पहले जो उसका ड्राइवर था अगर उस गाड़ी को टेड़ा मेड़ा चलाएगा तो टेड़े मेड़े ना चलेगा जी अब बढ़िया ड्राइबर आएगा तो सिधा जाएगा बढ़िया से जाएगा सारे पैसंजर सुरक्षित रहेंगे तो हमने ऐसे कानून बनाना सुरू कर दिया कि आप इस राज का ख़ड़ी संपदा का मालिक सबसे पहले राज सरकार होगा उसके बाद दूसरे राज की लोगों को मिलेगा पहले इस राज की लोगों का पेट भारा जाएगा बचेगा तब देंगे बाटेंगे नहीं बहुत बाट लिया हमें मिलता था बचा कुचा मूल चीजी वो लोग खाते थे अब मूल ची जारखन वासी खाएगा और बचा कुचा उलोग खाएगा और यही तकलीव हमारे परतिद्वन्दि को है इनको पता है कि यह लड़का अगर कुछ दिन और रह गया सत्ता में तो साइद आने वाला समय इस राज का हरे एक व्यक्ति हरे गाओं इस तरीके से लह लह आएगा इतनी खुसिया गाओं में होंगी कि वहाँ पर द्वेस फ्यलाने का जगह नहीं लेगा जहारखन सबसे सांति पिरे राजियों में से एक यहां लोग हमेशा से बड़े अमन, चैन, सांत, स्वभाव से रहें लेकिन जब-जब अधिकार की लड़ाई होती रही है हम लोगों ने या हमारे राज के मुलवासे आदिवासियों ने कभी पीठ नहीं दिखाई अपने राजिस जुड़ी हर ताजा ख़बरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले